अब बात करते हैं फंक्शन में वैल्यू किस तरह से पास करते हैं और किस तरह से पैरामीटर सेट किया जाता है फंक्शन का और मल्टीपल फंक्शन किस तरह से हम एक प्रोग्राम में ऐड कर सकते हैं। इसके पहले हमने ये फंक्शन देखा था, एक फंक्शन बनाया सम और उसे कॉल किया था मल्टीपल टाइम। अभी इस फंक्शन में ही हम वैल्यू को सेट करेंगे। अगर आप फर्स्ट टाइम इसे देख रहे हैं तो मैं क्लियर करा देता हूँ। यहाँ पे हमने एक फंक्शन डिफाइन किया था जिसका नाम है सम और यहाँ पे opening curly brace closing curly brace के बीच में जो टेक्स्ट है वो सब कुछ लिखा था फंक्शन का, यानी ये वो हो गया फंक्शन का बॉडी। तो यहाँ पे ब्लॉक ऑफ कोट्स लिखने के बाद उसे हमने यहाँ पे कॉल किया था। तो यहाँ तक हमने देखा था। अभी फंक्शन में आप किस तरह से वैल्यू पास करते हैं, मतलब फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे हंड्रेड वैल्यू लिखा है फंक्शन के बीच में, तो ये फंक्शन में किस तरह से कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा इंटीजर एक्स। तो यहाँ पे इंटीजर एक्स जो है ये है पैरामीटर ऑफ फंक्शन, यानी ये फर्स्ट पैरामीटर हो गया इसका, जिसमें हंड्रेड वैल्यू को हम स्टोर करने वाले हैं। यानी ये जो हंड्रेड वैल्यू है कहीं तो मेमोरी लोकेशन में स्टोर करना होगा, इसलिए हमने यहाँ पे एक्स को डिफाइन किया है। अभी आप डायरेक्टली इसे प्रिंट कर सकते हैं, यहाँ पे प्रिंट एफ और डबल इन्वर्टेड कॉमा में परसेंटेज डी और यहाँ पे कॉमा जो x हमने डिफाइन किया है ये लोकल वेरिएबल हो गया। इसके लिए आप वो जो वेरिएबल है मेन फंक्शन में यूज नहीं कर सकते, इसका लिमिटेशन जो है वेरिएबल का खाली इस फंक्शन तक ही है। तो ये फंक्शन इसका लोकल वेरिएबल है तो हम इसे प्रिंट कर सकते हैं एक्स का वैल्यू। हमने पहले ही यहाँ पे कॉल किया हुआ है फंक्शन, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसे कंपाइल कर लेते हैं। कंपाइल करने के बाद कोई एरर नहीं है। रन करते हैं इसे। रन करने के बाद आपको स्क्रीन पे हंड्रेड वैल्यू ये शो करा रहा है। तो यहाँ पे ये हंड्रेड जो है हमने फंक्शन से प्रिंट किया। तो यहाँ पे हमने वैल्यू को पास किया और वही वैल्यू वहाँ पे प्रिंट हो गया। तो ये कंसेप्ट जो है call by value है। यहाँ पे वैल्यू को कॉल कर लेते हैं फंक्शन से। अभी यहाँ पे मल्टीपल वैल्यू भी हम स्टोर कर सकते हैं। यहाँ पे 200 लिखा, आपको 200 के लिए फिर से अलग से एक वेरिएबल डिफाइन करना पड़ेगा इंटीजर y। यहाँ पे इंटीजर y लिखा, आप इंटीजर y की वैल्यू भी प्रिंट करना चाहते हैं तो मैंने सेम यहाँ पे प्रिंट एफ और यहाँ पे स्लैश एन ले लेते हैं, नेक्स्ट लाइन में प्रिंट करेगा इसलिए दोनों को भी स्लैश एन और यहाँ पे y, y की वैल्यू प्रिंट करने के लिए। तो इसे फिर से कंपाइल किया, रन किया, दोनों वैल्यू यहाँ पे शो करा रहा है हंड्रेड एंड टू हंड्रेड। ओके, तो हमने मल्टीपल वैल्यूज को यहाँ पे पास किया है फंक्शन में। तो ये सिंपल call by value का प्रोग्राम हो गया। अभी यहाँ पे एडिशन आपको करना है तो आप लोकल वेरिएबल यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं इंटीजर z सेमीकोलन, और यहाँ पे आप लिख सकते हैं z equal to x plus y, इस तरह से। और यहाँ पे आप फिर से प्रिंट कराएंगे sum equal to परसेंटेज डी लिखा हुआ है और यहाँ पे आप जेड लिखेंगे, यहाँ पे स्लैश एन लिखेंगे ताकि वो नेक्स्ट लाइन में प्रिंट करे। फिर से इसे कंपाइल किया, कंपाइल करने के बाद रन किया, यहाँ पे दोनों वैल्यू को ये शो करा रहा है, हंड्रेड टू हंड्रेड और दोनों का सम जो है थ्री हंड्रेड। इस तरह से ये शो करेगा। अगर ये वैल्यू आपको फिर से यहाँ पे प्रिंट कराना है, मतलब यहाँ पे आप प्रिंट लिखेंगे तो दोनों ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होना चाहिए। तो मैं इसे यहाँ से हटा देता हूँ, इसे यहाँ से हटा दिया और आप डायरेक्टली इन दोनों को लिखना चाहते हैं, प्रिंट करना चाहते हैं, प्रिंट, और इस फंक्शन को इसके बीच में लिखा सम को, और यहाँ पे इस तरह से लिखा है। आ, हम यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कॉमा में sum equal to percentage D लिख लेते हैं और कॉमा ये फंक्शन इस तरह से दिया और यहाँ पे ब्रैकेट लिखा। अब जब हम इसे प्रिंट करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे कंपाइल किया, ये एक एरर शो करा रहा है। एरर इसलिए शो करा रहा है, invalid use of void expression इस तरह से दिखा रहा है, या कि uh, यानी जब आप फंक्शन को ही प्रिंट करना चाहते हैं तो आप वॉइड नहीं लिख सकते। यहाँ पे आप यहाँ पे लिखेंगे इंटीजर। फिर से कंपाइल किया, कंपाइल करने के बाद देखा तो कोई एरर इसमें है नहीं। आप इसे रन करते हैं तो यहाँ पे सम फाइव शो करा रहा है, मतलब ये करेक्ट वैल्यू नहीं है। जो वैल्यू हमने फंक्शन में पास किया है वो वापस से रिटर्न आपको यहाँ पे शो कराने के लिए, प्रिंट कराने के लिए चाहिए। तो हम ये जो वैल्यू है z में स्टोर करेंगे x प्लस वाई और यहाँ पे सेमीकोलन और यहाँ पे लिखेंगे रिटर्न z सेमीकोलन। अब ये रिटर्न z लिखा है, मतलब ये वैल्यू जहां पे भी फंक्शन को लिखा जाएगा वहां पे ये शो कराएगा। इसे हमने फिर से कंपाइल किया, कोई एरर इसमें नहीं है, इसे रन किया। रन करने के बाद देखिए हंड्रेड टू हंड्रेड और सम इक्वल टू थ्री हंड्रेड इस तरह से लिखा है। यानी फंक्शन के बीच में रिटर्न क्यों लिखा जाता है, ताकि हमने पहले देखा वो हाई वैल्यू को प्रिंट कर रहा था जो गलत था, तो यहाँ पे हमने जैसे ही रिटर्न पास किया z, तो यहाँ पे दोनों का वैल्यू कैलकुलेट होके, मतलब यहाँ पे हमने कैलकुलेट पहले ही किया z है, लेकिन यहाँ पे जैसे फंक्शन लिखेंगे आप तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली वो जो z का वैल्यू है यहाँ पे प्रिंट करा देगा जो z में स्टोर है। तो हमने ये रिटर्न किया है, तो यहाँ पे हमने ये call by value है, यहाँ पे ये कॉल हो गया और यहाँ से ये पास हो गया, मतलब वापस फंक्शन में हम यहाँ पे इसे प्रिंट करा सकते हैं। मतलब प्रोग्राम की जैसी रिक्वायरमेंट है वैसे आप प्रिंट कर सकते हैं फंक्शन को। तो यहाँ पे हम दोनों तरीके देखे हैं, यहाँ पे वाइड लिखते हैं डायरेक्टली, यहाँ पे प्रिंट फंक्शन यूज करते हैं तो वैल्यू प्रिंट होता है। आप वहाँ पे नहीं प्रिंट करना चाहते, यहाँ पे वैल्यू को प्रिंट करना चाहते हैं फंक्शन में, तो भी वो प्रिंट करता है। लेकिन इसका सही तरीका यहाँ पे यही है कि आप यहाँ पे वॉइड लिखें और यहाँ पे प्रिंट लिख सकते हैं। प्रिंट किया, यहाँ पे आप लिखेंगे sum equal to percentage d comma z, और यहाँ पे आप इसे हटाएं, सिंपल फंक्शन को ही कॉल करें, यानी इस तरह से हमने लिखा है। अब मल्टीपल टाइम हम अलग-अलग वैल्यू को यहाँ पे पास कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे देखिए मैंने फर्स्ट इसमें 100 एंड 200 पास किया है, सेकंड इसमें 300 एंड 200 पास किया है, फिर 400 और 100 पास किया है, और यहाँ पे 500 और 200 पास किया है। अब अलग-अलग रिजल्ट आपको ये शो करेगा। यहाँ पे सम जो लिखा है आपने वहाँ पे स्लैश एन लिख दीजिए ताकि वो नेक्स्ट लाइन में शो करेगा। इसे कंपाइल करते हैं, आ, कोई एरर नहीं है, रन करते हैं। अब ये अलग-अलग वैल्यू को शो करा रहा है। देखिए 100 प्लस 200 इक्वल टू 300, यहाँ पे 300 प्लस 200 इक्वल टू 500 ये शो करा रहा है। यानी मल्टीपल टाइम आप उस फंक्शन को कॉल कर सकते हैं। तो इस तरह से आप फंक्शन में पैरामीटर सेट कर सकते हैं। मतलब जो वैल्यू आप फंक्शन में पास करेंगे, यहाँ पे 100 एंड 200 लिखा है, इसका मतलब आप टू वैल्यूज को यहाँ पे पास कर रहे हैं। तो इसके लिए हमने x और y वेरिएबल यहाँ पे डिफाइन किए हैं, तो इन्हें कहेंगे x पैरामीटर और y पैरामीटर। मतलब फंक्शन के टू पैरामीटर्स यहाँ पे हो गए। आप थ्री पैरामीटर्स डिफाइन करना चाहते हैं तो थ्री पैरामीटर्स डिफाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं एक फंक्शन में वैल्यू पास करूंगा और 300 मतलब थ्री वैल्यूज को पास करूंगा। और यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि बाकी फंक्शन में टू वैल्यूज हो तो आपको एक नया फंक्शन डिफाइन करना पड़ेगा। मैं इसे एज इट इज कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। यहाँ पे टू पैरामीटर्स है और यहाँ पे इंटीजर z लेते हैं और यहाँ पे सम एक वेरिएबल डिफाइन कर लेंगे। यहाँ पे वैल्यू इनिशियलाइज करा लेते हैं उसमें ज़ीरो और यहाँ पे लिखते हैं सम और यहाँ पे x plus y plus z इस तरह से, और यहाँ पे वैल्यू को प्रिंट कराएंगे सम इस तरह से। कंपाइल किया, अभी यहाँ पे दिखा रहा है कि मेन फंक्शन मतलब मल्टीपल जो फंक्शन है डिफाइन करा, मतलब एक ही नाम के फंक्शन हम यहाँ पे नहीं ले सकते। तो ये इसका डिसएडवांटेज है। कॉन्फ्लिक्ट टाइप फॉर सम इस तरह से दिखा रहा है। लेकिन ये जो प्रॉब्लम है ये ओवरकम किया है सी प्लस प्लस में। आप एक ही नाम के दो फंक्शन डिफाइन कर सकते हैं, यानी फंक्शन ओवरलोडिंग जो कंसेप्ट है वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट होता है। लेकिन यहाँ पे c programming में ये पॉसिबल नहीं है कि आप एक ही नाम के दो फंक्शन वहाँ पे डिफाइन करें। मतलब जैसे कि मैंने यहाँ पे सम लिखा हुआ है और सम नाम का दूसरा यहाँ पे फिर से फंक्शन बनाया।
और इसमें थ्री पैरामीटर्स है, इसमें टू पैरामीटर्स है, लेकिन ये एरर शो करा रहा है। अगर आप एरर देखना चाहते हैं तो यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि जो एरर शो करा रहा है, provide define of sum was here, पहले से ही वो मौजूद है फंक्शन। लेकिन अगर मैं फंक्शन का नाम चेंज करा देता हूँ, सम वन कर देते हैं इसे। मैंने पहले ही बताया था कि अल्फा न्यूमेरिक वैल्यू भी आप इसमें लिख सकते हैं, तो हमने यहाँ पे सबको वन वन कर दिया, बाकी जो भी फंक्शन है कंपाइल किया। अब इसमें कोई एरर शो नहीं करेगा। मैं स्क्रीन, अ, यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे कोई एरर नहीं है। जैसे ही हम यहाँ पे रन करेंगे तो एग्जैक्टली आउटपुट वो शो करा रहा है। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक यहाँ पे हमने मल्टीपल पैरामीटर को पास किया, तो इस तरह से फंक्शन का यूज़ किया जाता है। इसके कई सारे और एग्जाम्पल हम देखने वाले हैं कि किस तरह से फंक्शन को हेडर फाइल में स्टोर कर सकते हैं।